कि एगाइज मैं प्रतीक और आप देख रहे हैं टैक प्रतीक यूट्यूब चैनल आज हम करने वाले हैं मोटरोला एज 5G की अन्बॉक्सिंग और आपको दिखाएंगे इसका फस्ट लुक साथ ही दोस्तों हम बहुत ही जल्द अन्बॉक्सिंग वीडियो लेकर आने वाले है अगर आप नए है तो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बैल आइकन को दवाना बिलकुल न भूले जिससे आपको मिले लेटेस्ट स्मार्टफॉन की अन्बॉक्सिंग वीडियो सबसे पहले दोस्तों यह है मोटरोला एज का बाक्स और यहां पर दे यूजर मैनुल यह यूजर मैनुल गाइड करता है फॉन की स्पैसिफिकेशन के बारे में साथ ही है यह हार्ड शैल बैक केज पॉन की प्रोटेक्शन के लिए और साथ ही इसमें आपको मिलेगा स्मे जक्रटर टूल और इसके साथ ही बॉक्स में आपको देखने को मिल इसके अलावा इसमें है एक 18-watt का फास्ट चार्जर जिहां यह है 18-watt का फास्ट चार्जर चार्जर के उपर ही दी हुई है Motorola की ब्रेंडिंग और बात करें अब इसके स्मार्टफॉन की तो Motorola Edge स्मार्टफॉन दिखता है कुछ ऐसा साथ ही इसमें grip काफी कमाल की दी हुई है ये और स्मार्टफॉन की तरह जादा चोड़ा नहीं है इसलिए इसको hold करना और इसको पगड़ कर रखना काफी जादा आसान है दोस्तो बात करें इसके weight की तो इसमें है 188 grams weight बात करें इसके left side की तो ये बिल्कुल plane दी गई है इसमें कोई भी button वगएरा कुछ नहीं है दोस्तो अब कर लेते हैं इसका screen protector remove और आपको दिखाते हैं Motorola Edge smartphone का first look दोस्तो Motorola के इस smartphone के color के बारे में बात करें तो ये है midnight black color में और ये रहा इसका first look आप हमें comment करके जरूर बताएगा कि आपको इसका first look कैसा लगा चलिए दोस्तो अब बात कर लेते हैं इसके triple rear camera setup के बारे में उससे पहले मैं आपको बता दूँ इसमें LED flashlight उपर की तरफ दी हुई है और उसके left hand side में है triple camera setup इसमें main camera है 64 megapixel का with f1.8 aperture second camera है 16 megapixel का ultra wide camera with f2.2 aperture बात करें third camera की तो यह है 8 megapixel का telephoto camera with f2.4 aperture with 2x optical zoom दोस्तो इसमें आप 4K वीडियो शूट कर पाएंगे वो भी 30F per second पर दोस्तो इसकी left side एकदम plane दी गई है as I told you earlier और यहां पर right side में दिया गया है volume rocker की और उसके just नीचे है power on and off button दोस्तों यहां पर आपको 3D curved edges देखने के लिए मिल जाती है और बात करें इसके उपर की side की तो यहां पर आपको मिलता है primary microphone और साथ ही है dedicated sim tray इसमें आप memory expand कर सकते हैं up to 1TB जी हां that means 1000 GB दोस्तों बात करें selfie camera की तो आपको मिलता है 25 megapixel का punch hole cut out selfie camera with 2.0 aperture इसमें नीचे की side आपको मिलेगा 3.5 mm का headphone jack साथ ही है type c port और दोस्तों end में आपको speaker girl देखने को मिलेगी जो है stereotype speakers चलिए दोस्तों इस phone को कर लेते हैं boot और साथ ही बात करते हैं इस phone की display and specifications के बारे में दोस्तों बात करें इसकी display की तो आपको इसमें मिलेगी 6.67 inches की full HD plus OLED display with 3D curved edges और इसमें है 90 hertz का fast refresh rate बात करते हैं इसकी battery के बारे में तो इसमें आपको मिलती है 45,000 mm की battery with 18 watt fast charging support दोस्तों बात करें motorola edge के screen की तो इसमें आपको मिलेगी Gorilla Glass 5 की protection साथ ही बात करें frame की तो इसमें है aluminium का frame बात करें इसकी back की तो back में आपको मिलेगी plastic जी हाँ यह plastic bag है इसको रभी करके देखोगे तो इस पर कोई खाज scratch नहीं आएगा और Corning Gorilla Glass 5 की protection इसके front screen पर तो बहाँ पर भी ज्यादा असर नहीं पड़ेगा दोस्तों बात करें इसकी edges के बारे में तो इसकी side में edges आ रही है just like waterfall display और इस पर भी display show होगी इट लुक्ट stunning और यह बिल्कुल future phone है दोस्तों बात करें इसके display fingerprint scanner की तो वो काफी smooth work करता है क्योंकि इसमें है 90 years का fast refresh rate CPU की बात करें तो इसमें आपको octa core देखने को मिलेगा और बात करें GPU की तो इसमें आपको मिलेगा एंडरीनो 620 दोस्तों बात करते हैं इसके n22 score की और Motorola edge का n22 score है 279,075 279,000 n22 score होने का मतलब है कि phone की overall performance काफी अच्छी है और आफ्ट रॉल यह है flagship phone तो इस परफरमेंस अच्छी तो हो नहीं दी दोस्तों चलिए अब इसमें खेल के देखते हैं पब जी गेम को और इसकी settings को हम हाइस पर लगा देते हैं दोस्तों Motorola edge में आप कोई भी गेम प्ले करते हैं तो आपको कोई लैक देखने को नहीं मिलेगा बिकाज इसमें है Snapdragon 765G processor जो अपने आप में काफी इच्छा processor है चलिए दोस्तों इसके बाद में हम आपको दिखाते हैं वीडियो कॉलिटी इंप्राइशिव अब बात करते हैं इसके बेजल के बारे में तो इसमें उपर और नीचे सिर्फ उपर और नीचे ही बेजल दिए हुए अदरवाइस साइड में आप देख सकते हैं साइड में कोई वेजल नहीं है और दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि यह ऑबी इंडिय इंडिया में लाउंच नहीं हुआ है यह इंडिया में जून में लाउंच हो सकता है अब देखते हैं कि इसका क्या प्राइज रहने वाला है इसका अप्रॉक्सिमेटली प्राइज है फिफ्टी थाउजन के अराउंड दोस्तों कैसी लगे आपको मोटरोला एज 5G की यह स्मार्टफॉन की अन्बॉक्सिंग वीडियो आपको मिलें सबसे पहले फिर मिलेंगे दोस्तों तब तक के लिए टाटा बाइबाई